डॉट ट्रैफ़िक नियम और प्रबंधन। भारत में वाहनों की संख्या बढ़ती जा रही है और साथ ही साथ सड़क पर यातायात भी बढ़ता जा रहा है। सबसे यह महत्वपूर्ण है अपनी सुरक्षा के साथ साथ अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं के लिए उनका पालन सुनिश्चित करने के लिए ट्रैफ़िक नियमों तथा प्रबंधन की जानकारी होना आवश्यक है। परिवहन विभाग द्वारा निर्धारित नियमों तथा विनियमों का सावधानी पूर्वक पालन डॉट करना चाहिए। भारतीय सामान्य सड़क सुरक्षा नियम इस प्रकार से हैं। वन। सड़क संकेतकों का उपयोग। आपको अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं को यह संकेत देने के लिए निर्धारित हाथ के संकेतों या संकेतकों का उपयोग करना चाहिए कि आप एक मोड़ ले रहे हैं या धीमा कर रहे हैं या ओवरटेक कर रहे हैं या रोक रहे हैं। टू। सीट बेल्ट। वाहन चलाते समय वाहन में सीट बेल्ट पहनकर ही वाहन का परिचालन करना चाहिए तथा ड्राइवर के साथ अग्रिम सीट पर यात्रा करने वाले यात्रियों को भी सीट बेल्ट पहनना चाहिए, अन्यथा सीट बेल्ट नहीं पहनने पर भारी जुर्माना पड़ता है। थ्री। पंजीकरण नंबर स्पष्ट दिखाई दे। यह भी आपको सुनिश्चित करना होगा कि वाहन पंजीकरण नंबर प्लेट स्पष्ट रूप से प्रदर्शित हो और लिखित पंजीकरण संख्या छिपी हुई ना हो। फोर। वाहन बाएँ तरफ़ रखें। दो तरफा की सड़क पर वाहन चलाते समय डॉट सुनिश्चित करें कि आप अपने वाहन को सड़क के बाईं ओर चलाएँ और सामने आने वाले ट्रैफ़िक को दाईं ओर से गुजरने देंगे। फाइव। हेलमेट का उपयोग। दोपहिया वाहन चलाते समय हेलमेट अवश्य पहनें और सुनिश्चित करें कि पीछे बैठे व्यक्ति भी हेलमेट पहने हुए हो तथा हेलमेट आईएसआई के द्वारा प्रमाणित हो, क्योंकि हेलमेट पहनने का मकसद चालान से बचना नहीं बल्कि जीवन की सुरक्षा महत्वपूर्ण है। सिक्स। मोबाइल फ़ोन का प्रयोग। डॉट। वाहन चलाते समय मोबाइल फ़ोन का उपयोग नहीं करना चाहिए, इससे ध्यान सड़क से ध्यान भंग होने के कारण सड़क दुर्घटना होने की संभावना बढ़ जाती है। चालान के रूप में यातायात नियमों का उल्लंघन करने के कारण आपका ड्राइविंग लाइसेंस को निरस्त किया जा सकता है। सेवन। ओवरटेक करते समय सावधानियाँ। सेवन ए।
दाहिनी ओर से ही ओवरटेक। उसी दिशा में चल रहे अन्य वाहन को दाहिनी ओर से ही ओवरटेक करें तथा दिन में हार्न व रात्रि में अगले वाहन को सूचित करने के लिए अपने वाहन की हेडलाइट्स के डिपर का प्रयोग करें, जिससे आपके सामने वाले वाहन का चालक सतर्क हो सके। सेवन बी संकेत प्राप्त होने पर ही ओवरटेक। आपके आगे चल रहे वाहन के चालक के द्वारा संकेत प्राप्त होने पर ही ओवरटेक करें। डॉट। क्योंकि सड़क पर आपकी पूर्ण रूप दृष्टि नहीं होती है तथा सामने चल रहे के आगे होने वाली गतिविधियों को आप नहीं देख सकते हैं, इसलिए ओवरटेक का संकेत प्राप्त होने पर ही ओवरटेक करें। सेवन से जल्दबाजी में ओवरटेक ना करें। डॉट। सबसे अधिक घातक दुर्घटना ओवरटेक करते समय ही होती है, इसलिए ओवरटेक करते समय सुनिश्चित करें कि आप प्रतिबंधित क्षेत्र में या मोड़ पर ओवरटेक ना करें तथा सुनिश्चित करें कि अन्य वाहन आपको ओवरटेक करने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। सेवन डी ओवरटेक करते समय सावधानी। ब रत्ना। ओवरटेक करते समय यह सुनिश्चित कर लें कि सामने में कोई बाधा या वाहन तो नहीं आ रहा है। साथ ही ओवरटेक करते समय अपने वाहन की गति को बढ़ाए ताकि कम से कम समय में ओवरटेकिंग की प्रक्रिया पूरी हो सके। साथ ही ओवरटेक करते हुए तुरंत वाहन को बाईं तरफ लेकर ना जाए। डॉट। ऐसा करने से पूर्व सुनिश्चित कर लें कि आप ओवरटेक करने वाले वाहन से पूर्ण रूप से आगे निकल चुके हैं। एट। वाहन को ओवरटेक देते समय सावधानियां। एट ए। ओवरटेक देने से पूर्व। डॉट। ओवरटेक देने से पूर्व सुनिश्चित कर लें कि ओवरटेक करने वाले वाहन के चालक के द्वारा ओवरटेक मांगने पर ओवरटेक दिए जाने अनुकूल परिस्थितियां हैं या नहीं, और किसी भी प्रकार की कोई आपको वह ओवरटेक करने वाले वाहन को, को कोई खतरा नहीं होगा, अन्यथा सिग्नल देते हुए ओवरटेक देने से इनकार कर दें। एट बी ओवरटेक देते हुए डॉट अपने वाहन के बाईं ओर के इंडिकेटर देते हुए वाहन को बाईं ले जाते हुए पिछले वाहन चालक को ओवरटेक टेक करने का सिग्नल दें। एट से गति को धीमा करना। डॉट ओवरटेक करने वाले वाहन को ओवरटेक करने के लिए अपने वाहन की गति को धीमा करें ताकि कम से कम समय में सुरक्षित ओवरटेकिंग की प्रक्रिया पूरी हो सके। नाइन। लेन अनुशासन का पालन करना।
सड़क लेन अनुशासन का पालन करना चाहिए। बार बार लेन बदलने से दुर्घटना होने की संभावना बढ़ जाती है तथा अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं को भी परेशानी होती है, इसलिए सुनिश्चित करें अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं को परेशानी ना हो। टेन। सड़क संकेत सड़क संकेत को का पालन करना चाहिए। डॉट। क्योंकि वह आपकी सुरक्षा के लिए लगाए गए हैं जो आपको सड़क के विषय में अग्रिम सूचना देते हैं जिनका पालन करना भी आवश्यक होता है तथा कुछ सड़क संकेतों का पालन नहीं करने पर दंड भी निर्धारित किया जाता है। 11. वाहनों के बीच दूरी। डॉट। वाहन का परिचालन करते समय टेलगेटिंग न करें, हमेशा स्टॉपिंग डिस्टेंस की दूरी का पालन करें, अन्यथा आपके अचानक रुकने के कारण दुर्घटना हो सकती है। इसलिए हमेशा सुरक्षित दूरी बनाकर चले ताकि आपको आपात स्थिति में प्रतिक्रिया का समय मिल सके। ट्वेल्व। पैदल यात्रियों को रास्ता दें। हमेशा ध्यान रखें कि सड़क पर पैदल यात्रियों का पहला हक होता है तथा जेब्रा क्रॉसिंग पर पैदल यात्रियों को पहले गुजरने दें। थर्टीन। आपातकालीन वाहन। डॉट। आपकी ज़िम्मेदारी है कि आपातकालीन वाहनों जैसे कि एंबुलेंस और अग्निशमन सेवा वाहनों को वरीयता के आधार पर रास्ता दें। फोर्टीन। दस्तावेज़। वाहन को सड़क पर चलाते समय वाहन की आर सी इंश्योरेंस व सहित सभी दस्तावेज़ रखें तथा आपका ड्राइविंग से संबंधित लाइसेंस व ड्राइविंग बैज भी अपने साथ व डोज लॉकर में भी रखें और ड्राइविंग से संबंधित दस्तावेज़ हमेशा अपने साथ रखें। 15. निर्धारित गति सीमा। डॉट। निर्धारित गति सीमा में ही वाहन चलाए, क्योंकि शहर की सीमा और राजमार्ग दोनों की गति सीमा अलग अलग होती है और उसका पालन करना चाहिए क्योंकि ओवर स्पीडिंग पर भारी जुर्माना लग सकता है तथा अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं के लिए भी खतरनाक होता है। 16. फुटपाथ। डॉट। फुटपाथ वाहन चलाना वर्जित है क्योंकि वह पैदल के लिए होता है और उनकी सुरक्षा हेतु बनाया गया है। 17. ट्रैफिक सिग्नल। डॉट। सड़क पर वाहन चलाते ट्रैफ़िक सिग्नल का ध्यान रखें और उनका सम्मान रखते हुए लाल लाइट होने पर स्टॉप लाइन से पहले वाहन को रोकें और हरा होने के पश्चात ही प्रस्थान करें। उल्लंघन करने पर आपके लाइसेंस को निलंबित किया जा सकता है। 18. शराब पीकर गाड़ी चलाना। शराब या अन्य नशीले पदार्थ का सेवन करने के पश्चात किसी प्रकार का वाहन डॉट चलाना प्रतिबंधित है क्योंकि नशा करने के पश्चात वाहन को कंट्रोल नहीं किया जा सकता है तथा निर्णय लेने की क्षमता कम हो जाती है और इससे दुर्घटना होने की संभावना रहती है तथा यह निर्धारित नियमों के विरुद्ध भी है तथा पकड़े जाने पर जेल भी हो सकती है। 19. हॉर्न का बजाना। न्यायालय और अस्पतालों जैसे क्षेत्रों में और उसके आसपास हॉर्न बजाना प्रतिबंधित है। इसके अलावा अनावश्यक रूप से भी हॉर्न ना बजाए क्योंकि इससे ध्वनि प्रदूषण होता है। 20. चौराहों पर सावधानी। जब भी आप वाहन को परिचालन करते हुए डॉट किसी चौराहा की ओर जाते हैं तो सुनिश्चित करें कि दाहिनी ओर से आने वाले वाहन को पहले रास्ता दे तथा उनके लिए रास्ता बाधित ना करें क्योंकि बाईं ओर की तरफ विजन क्लियर नहीं होता है। 21. ओवरलोडिंग। निर्धारित लोड से अधिक लोडिंग नहीं करना चाहिए। वाहन को ओवरलोड करना काफी खतरनाक होता है तथा दोपहिया वाहन पर दो अधिक लोग यात्रा न करें।